नमस्कार, आज है 26 नवंबर 2024 और आज current affairs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, राष्ट्रीय दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है, जिसका आंसर आपको मिलेगा थोड़ी देर बाद मिलेगा मिलेगा। चलिए, आज का क्वेश्चन सबसे बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आज संविधान दिवस, जिसे विधि दिवस के रूप में भी मनाया जाता है, तो आज दिनांक क्या है? 26 नवंबर। बहुत प्यारा सा सवाल है कि संविधान दिवस कब मनाया जाता है? 26 नवंबर को मनाया जाता है। तो आप सभी देशवासियों को संविधान दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। भीमराव अंबेडकर जी, जिनको संविधान के निर्माता भी कहा जाता है। देखो क्या हुआ कि जब अंग्रेज भारत छोड़कर चले गए तो भारत वालों को जिम्मेदारी दी गई कि पहले जा, हम जा तो रहे हैं भाई साहब, पर आप अपना संविधान बना लो। हमारी बहुत पहले से मांग थी कि भारत वालों के लिए भारतीय कानून होना चाहिए, ना कि ब्रिटेन का कानून। तो आज़ादी से पहले ही क्या हुआ था, एक बहुत महत्वपूर्ण तारीख होती है 9 दिसंबर 1946। पहली बार संविधान सभा का गठन किया गया था। एक संविधान सभा बनाई गई थी और उस संविधान सभा में भारत के अलग-अलग प्रांतों के लोग रहते थे। तो संविधान सभा की जब बैठक हुई, पहली बैठक हुई थी, ये पहली बैठक थी, और इसमें क्या था कि भारत में 10 लाख जनसंख्या के ऊपर एक व्यक्ति था, एक मतलब एक मेंबर, एक सदस्य था संविधान सभा में। संविधान सभा में जितने भी लोग थे, ठीक है, उनमें से फिर 10 दिसंबर 1946 को क्या हुआ, सॉरी 10 नहीं 11, 11 दिसंबर 1946 को क्या हुआ, संविधान सभा ने अपना एक अध्यक्ष चुन लिया और वो अध्यक्ष कौन थे, राजेंद्र प्रसाद। अब भाई साहब क्या हुआ कि जो संविधान सभा की जो पांचवी बैठक थी, याद रखना ये पांचवी बैठक थी, फिफ्थ बैठक थी संविधान सभा की, ये पहली बैठक थी और ये हुई थी 13 दिसंबर 1946 को। इस दिन क्या हुआ कि एक उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया गया नेहरू जी के द्वारा। उद्देश्य प्रस्ताव क्या था कि हम लोग यहाँ बैठे हुए हैं तो क्यों बैठे हुए हैं, क्या उद्देश्य है हमारा, तो नेहरू जी ने ये उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया। जनवरी 1947 में इस उद्देश्य प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया गया। अब संविधान सभा के टोटल मतलब वाचन जिसे कहते हैं कि कितने सेशन हुए थे, 3 सेशन हुए थे, याद रखिएगा। 3 वाचन में 114 डेज तक क्या चली, बहस चली, पूरी बहस हुई। और इसके बाद जो रिजल्ट निकल के आया, 2 ईयर का टाइम लगा, 2 ईयर 11 मंथ 18 डेज का समय लगा और एक बहुत खूबसूरत सा भारत की, भारत ने दुनिया का सबसे अच्छा ब्यूटीफुल एक बहुत प्यारा सा संविधान बनाकर तैयार किया। तो 26 नवंबर की वो तारीख थी जिस दिन क्या हुआ था, संविधान सभा के द्वारा उस दिन इसके ऊपर साइन किया गया था। देखो संविधान सभा में सदस्य थे, टोटल कितने सदस्य हुआ करते थे, एक सदस्य एक जगह पर रहेगा, वो टोटल सदस्य जो हुआ करते थे उस टाइम पर स्टार्टिंग में वो थे थ्री एटी नाइन ये सदस्य थे बंटवारे से पहले वाले सदस्य। 389 सदस्य थे संविधान सभा में। लेकिन जब बारी आई 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, तो उस दिन संविधान सभा में 284 लोग थे जिन्होंने संविधान पर क्या किया था, सिग्नेचर किया था। दो सौ चौरासी लोगों ने सिग्नेचर किया था। संविधान सभा जो थी उसमें पंद्रह महिलाएँ थी, याद रखिएगा पंद्रह महिलाओं ने भाग लिया था इसमें। और जब ये संविधान बनकर तैयार हो गया तो देखो लागू तो हुआ था वो 26 जनवरी के दिन, सबको पता है रिपब्लिक बने थे हम उस दिन, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ पचास को ये लागू हुआ था। बट सारे आर्टिकल नहीं थे, 15 आर्टिकल। एक बात और याद रखिएगा, 15 अनुच्छेद जो थे वो कब लागू हो गए थे, वो इसी दिन लागू हो गए थे। 15 अनुच्छेद जो थे वो लागू हुए थे 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। थोड़ी सी बेसिक इंफॉर्मेशन थी संविधान से रिलेटेड, तो याद रखिएगा संविधान दिवस मनाया जाता है हर साल 26 नवंबर को। एक और सवाल बताऊं आपको मैं, संविधान का जो ड्राफ्ट था है ना, जिसे बोलते हैं मसौदा या क्या कह सकते हैं हम लोग उसे प्रारूप बोल सकते हैं, वो तैयार किसने किया था? बी एन राव ने किया था। और इस ड्राफ्ट के ऊपर एक समिति बनाई गई थी जिसे बोलते हैं ड्राफ्ट कमेटी की। इस ड्राफ्ट के ऊपर चर्चा करना है और ड्राफ्ट समिति के अध्यक्ष जो थे वो कौन थे? B R, sorry, B R Ambedkar. B R Ambedkar ji जो थे इसके सदस्य थे। सात सदस्यीय समिति थी जिसमें से छह सदस्य और थे और बी आर अंबेडकर जो थे वो क्या थे भाई साहब, इसके अध्यक्ष हुआ करते थे ड्राफ्ट समिति के। चलिए, बहुत महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन थी। एक एक सवाल जो है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा जब आप मॉक टेस्ट वगैरह लगाओगे या रियल एग्जाम में जब आप बैठोगे। चलिए, आज का क्वेश्चन नंबर दूसरा है, इंडियन bank होती है तो इंडियन bank ने अपना एमडी और सीईओ किसे नियुक्त किया है? बहुत प्यारा सा सवाल है। और ये जो आप शख्स देख रहे हो विनोद कुमार नाम है इनका, ये रहे आपके मोबाइल स्क्रीन पर। विनोद कुमार जी को क्या बनाया गया है इंडियन bank का, आ, क्या बनाया गया है दोस्तों? <coughs> एमडी, मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ बनाया जा सकता है। इनकी नाम की सिफारिश की गई, एक्चुअल में भी बनाया नहीं है, लेकिन मतलब हंड्रेड परसेंट चांसेस है कि यही बनेंगे। अरुणाचल रंग महोत्सव अरुणाचल प्रदेश का एक फेस्टिवल है और इस महोत्सव का राजदूत की इस महोत्सव को प्रमोट करना, जिसे एम्बेसडर बोलते हैं, जिस प्रकार से चाहे बोरो प्लस हो चाहे कोई सा भी प्रोडक्ट होता है तो उसको प्रमोट करने के लिए एक एम्बेसडर होता है, जो ब्रांड एम्बेसडर जिसे हम बोलते हैं। तो इस पूरे फेस्टिवल को आ, मतलब लोगों के प्रति जागरूक, लोगों में अवेयरनेस पैदा करना या फिर मैं यूँ कहूँ कि प्रमोशन करवाना अपने फेस्टिवल का, इसके लिए किसको चुना गया है? पंकज त्रिपाठी को। ठीक है, याद रखिएगा इस बात को, भूलना मत है। हम बात कर लेते हैं अरुणाचल प्रदेश की थोड़ी सी, क्या कि भाई से क्या क्या बात कर लो, चलो बताओ। 1972 में ये यूनियन टेरिटरी के रूप में हुआ था, लिस्टेड हुआ था। फॉर्मेशन कब हुआ था यूनियन इसका? 1987 में। याद रखेगा है ना। ये तीन राज्य 1987 में बने थे, आपको मालूम है कि नहीं मालूम है? अरुणाचल प्रदेश, अमीगो याद कर लो आप कैसे, ये पहला था अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, दूसरा था मिजोरम और गो से गो गोवा गोन। अर्थात ये तीन राज्यों का फॉर्मेशन कब हुआ था? 1987 में। अब आपको पता ना अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या होती है? ईटानगर होती है। वेरी इजी सवाल, ईटानगर होती है। और वहां के अभी करंट में चीफ मिनिस्टर कौन है भैया? बीजेपी के हैं, क्या नाम है उनका? पेमा खांडू। बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, पेमा खांडू क्या है? चीफ मिनिस्टर है। और गवर्नर तो पता है ना आपको कौन है? परनाइक जो है वहां के गवर्नर है, केटी परनाइक। क्या तो क्या पूरा नाम था उनका? कवल्य त्रिविक्रम परनाइक है, लेकिन हम लोग उनको नॉर्मली केटी परनाइक के नाम से जानते हैं। केटी परनाइक जो है गवर्नर है कहाँ के? अरुणाचल प्रदेश के। <coughs> ठीक है, वहां की पार्लियामेंट में, मतलब सॉरी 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 वहां की जो असेंबली है, लेजिस्लेचर असेंबली, उसमें 60 सीट्स होती है, याद रखिएगा। तो बहुमत कितना हो जाएगा? 31। वहां पर लोकसभा की एक सीट है, याद कीजिएगा। और इसका हाईकोर्ट कहां लगता है? ईटानगर। मतलब हाईकोर्ट की जो बेंच है वो कहां है? ईटानगर में। किसकी बात की मैंने पूरी की पूरी? अरुणाचल प्रदेश की। सेवन सिस्टर का ये क्या होता है भाई साहब? पार्ट होता है। इसकी सीमा ऊपर किससे लगती है? चाइना से सीमा लगती है, और इस साइड लगती है भूटान से, और इस तरफ लगती है म्यांमार से। तीन देशों के साथ सीमा टच होती है, याद कीजिएगा। अभी देखो क्या है कि अब कोई बहाना नहीं, एक प्रकार की इनिशिएटिव है कि मतलब देखो ये एक्चुअल में एक नहीं दो नई, एक तो क्या हुआ था अभी 25 नवंबर को महिलाओं के एक सवाल भी मिलेगा आपको कि महिलाएं जो होती है उनके खिलाफ जो हिंसा होती है उसका डे मनाया जाता है। तो इसके तहत जो हमारा ये महिला एवं बाल विकास मंत्रालय है, इसने क्या है कि इसने भी एक इनिशिएटिव चालू किया है कि अब कोई बहाना नहीं, इस प्रकार का एक इनिशिएटिव है, पहल है। तो सवाल में ही आंसर है, आंसर में ही <coughs> सवाल है, यार क्या सॉरी। <coughs> तो आप देख पा रहे हो ये एक, एक प्रोग्राम हुआ था, <coughs> एक प्रोग्राम हुआ था। इस प्रोग्राम में पूरा का पूरा आ, सभी ने भाग लिया था। हालांकि देखो इसमें एक सवाल आगे भी मिलने वाला है, उसके ऊपर हम थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे कि क्या मामला हुआ था। बट ये जो अब कोई नहीं पहल, ये जो नारा दिया गया है, ये नारा महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा दिया गया है। चलो एक बार कमेंट करके बताइए, ये जो महिलाएं आप देख रहे हैं ना, ये महिला तो ये है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की मंत्री। तो आपको इन महिला का नाम कमेंट करना है कि हमारे वर्तमान में महिला एवं बाल विकास मंत्री कौन है। पांचवा सवाल देखिएगा, आईपीएल इतिहास के अब तक के सबसे महंगे प्लेयर किसे, मतलब कौन हुए हैं? तो भाई साहब अभी ऋषभ पंत बने हुए हैं रिसेंटली में ना इस बार। हालांकि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी जब आईपीएल का पूरा डेटा होता है तो फिर ये सवाल आ जाते हैं कहीं ना कहीं। तो आईपीएल के इतिहास में अब तक के सबसे महंगे प्लेयर कौन है? ऋषभ पंत है। आईपीएल की बात कर लें क्योंकि सवाल वहां से बन सकता है। देखो आईपीएल जो होता है वो 2020 मैच होता है। पहला आईपीएल मैच खेला गया था 2008 में। 2008 में पहला मैच हुआ था, याद कीजिएगा। और अभी ये अभी तक मतलब अभी करंट में कितनी टीमें हैं आईपीएल में? 10 टीमें हैं। और मैं आपको बताऊं, फर्स्ट जो टाइटल जीता था वो राजस्थान रॉयल्स ने जीता था, लेकिन इसके बाद तो भाई साहब इसकी किस्मत जो थी वो कुंभकर्ण की तरह सो गई है, अभी तक कुछ हुआ ही नहीं बेचारी टीम का। तो कहने का मतलब क्या होता है कि आईपीएल को मॉनिटर कौन करती है? तो हमारी बीसीसीआई करती है, याद कीजिएगा, ठीक है। और अभी होने वाला है, नेक्स्ट एडिशन होने वाला है आईपीएल का, तो उसमें उस जब टीमों की प्लेयर की नीलामी होती है तो उस नीलामी में सबसे महंगे प्लेयर कौन बने हुए हैं? ऋषभ पंत बन चुके हैं भैया, याद कीजिएगा। देखो इसमें एक सवाल आता है कि मोस्ट इंडियंस मतलब सक्सेसफुल टीम कौन सी है, तो क्या नाम उसका? चेन्नई सुपर किंग और मुंबई इंडियंस। इन दोनों ने फाइव फाइव टाइटल जीत चुके हैं, 5 बार ये जीती भाई साहब, 5 बार ये जीती है, ठीक है। सबसे ज्यादा रन किसके हैं, किसके हैं आईपीएल में? तो विराट कोहली के 8004 रन है उनके। एंड, uh, मोस्ट विकेट किसने लिए? युजवेंद्र चहल ने, 205, 205 विकेट लिए हैं चहल ने। तो आईपीएल का पहला एडिशन कब आया था? 2008 में आया था। किसने जीता था? राजस्थान रॉयल्स ने जीता था। चलिए आज का क्वेश्चन नंबर छठा देखते हैं। राष्ट्रीय दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? बहुत प्यारा सा सवाल है इसका, और इसका सही जवाब है 26 नवंबर। आज ही के दिन राष्ट्रीय दुग्ध दिवस भी मनाया जाता है। अब देखो यहाँ पर क्यों मनाते हैं, देखो सीधी सी बात है, ये जो शख्स आप देख रहे हो ना बोर्ड इसके स्क्रीन के ऊपर, पता है इन शख्स का नाम क्या है? इन शख्स का नाम है वर्गीज कुरियन। ये गुजरात के रहने वाले हैं। आपको पता है ना भारत में श्वेत क्रांति का एक तो प्यारा सा सवाल है, बच्चों वाला सवाल, कि श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? तो मिल्क का प्रोडक्शन कैसे बढ़ाया जाए, तो मिल्क का उत्पादन करना या प्रोडक्शन करना, जिसे हम दुग्ध क्रांति के नाम से भी जानते हैं, श्वेत क्रांति का संबंध मिल्क के प्रोडक्शन को इंक्रीज करने से होता है। अब देखो भारत में दुग्ध क्रांति के जनक वर्गीज कुरियन को ही माना जाता है, ये बात भूलिएगा मत। एक सवाल बहुत प्यारा सा सवाल होता है कि दुग्ध का ये उत्पादन बढ़ाने के लिए क्या लेकर आए थे हम? Operation flood. ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है? दुग्ध उत्पादन से है, इसका भी दुग्ध उत्पादन से है। ऑपरेशन फ्लड कब आया था? 1970 में आया था। एक सवाल आपके दिमाग में बिल्कुल बहुत देर से घूम रहा है कि एक बात तो बताओ गुरुजी कि ये जो एक तारीख हमारे बाप दादाओं ने बताई थी 1 जून, वो क्या है फिर? अरे भाई साहब वो है वर्ल्ड मिल्क डे, है ना। विश्व दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? तो वो मनाया जाता है भाई साहब 1 जून के दिन, है ना। हम किसकी बात कर रहे हैं? हम नेशनल मिल्क डे की बात कर रहे हैं, जो हमारा भारत सरकार का स्वयं का है। बात पल्ले पड़ी कि नहीं पड़ी? चलो वेरी गुड, बहुत शानदार। चले अगले सवाल की ओर चलिए। <clears throat> महिलाओं के खिलाफ, जिस सवाल की चर्चा थोड़ी देर पहले की थी ना मैंने आपको, कि महिलाओं के खिलाफ हिंसा उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस। देखो सीधी सी बात होती है भाई साहब, किसी भी प्रकार में महिलाओं को घरेलू जो हिंसा होती है, अब ये हिंसा सिर्फ घरेलू नहीं होती है, वर्क प्लेस के ऊपर हो सकती है, किसी भी प्रकार से आप महिलाओं के खिलाफ आपको टॉर्चर वगैरह नहीं करना है। हमें क्या करना है, उनके खिलाफ हिंसा को बिल्कुल खत्म करना है भाई साहब। और इसके लिए हर साल ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर को एक डे सेलिब्रेट किया जाता है। अब देखो भैया, ये देखो क्या होता है कि हमारा समाज ही ऐसा है जहाँ पर ऐसा समझा जाता है कि महिलाओं को दबाओ भैया, कूटो, मतलब कुछ है ही नहीं भाई साहब। पुरुष प्रधान समाज है, अपनी जो पुरुष का बल दिखाता है वो महिला के ऊपर, महिलाओं को पीटा जाता है, उनके खिलाफ बहुत हिंसा होती है, महिलाएं बेचारी इसका विरोध भी नहीं कर पाती है। तो भाई साहब देखो, एक समझदार पुरुष वही होता है जो अपने पार्टनर को अच्छे से लेकर चले, ना कि उसके प्रति उसको कूटे ना, ठोकना वोकना नहीं है भाई साहब, ऐसा गलत बात है ना, गलत गुड बैड बैड मैनर्स। तो इस बार क्या है, international day for the elimination of violence against women. तो महिलाओं के खिलाफ जो वायलेंस होता है ना, चाहे वो घरेलू हिंसा हो, किसी प्रकार की हिंसा, तो उसके लिए ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर को कौन सा डे मनाते हैं, जो ये बता रहा हूँ ना, यही डे। देखो every eleven minute a women is killed, बहुत कर्रा वाला डेटा है। हर 11 मिनट में एक महिला को मार दिया जाता है। ये भारत का डेटा है भाई साहब, ऐसा इतना कर्री वाली होती है। तो ये क्यों होता है कि आपको पता है वो घरेलू हिंसा होती है और फिर वो हिंसा फिर मार में भी, मारपीट में हो जाती है, महिलाओं को मार दिया जाता है। तो इसके लिए इस बार की थीम जो बनाई गई है, no excuse unite to end violence against women, मतलब कोई बहाना नहीं चाहिएगा, कोई बहाना नहीं, क्या बोल रहा हूं मैं, कोई बहाना नहीं चलेगा, सबको आना पड़ेगा भाई सब, हम सबको एक होना पड़ेगा। किसके लिए एक होना पड़ेगा? वायलेंस अगेंस्ट वुमेन। अब भाई साहब कौन एक होगा बताओ? अरे सारे पुरुषों को एक होना पड़ेगा मूर्खों, ठीक है। समझना पड़ेगा कि अगर आप किसी दूसरे की लड़की के खिलाफ हिंसा करोगे तो ऑब्वियस सी बात है तुम्हारी भी तो एक बहन होगी ना भैया। तो भाई साहब गीता का ज्ञान यही तो काम आता है, जो जैसे तुम्हारे कर्म रहेंगे वैसे ही क्या हो जाएगा आगे जाके, परिणाम भी वैसे ही आपको मिलने वाले हैं। अगर आप किसी को टॉर्चर करोगे तो ऊपर भगवान बैठा हुआ है, बिल्कुल वो सेम टू सेम तुम्हारे, तुम्हें नहीं देगा दुख तो क्या होगा, तुम्हारे अपने वालों को दुख देगा वो, ठीक है ना, तुम्हारे खासम खास वालों को दुख देगा, तुम्हें परेशान कर देगा ऊपर वाला भाई साहब। इसलिए किसी के साथ भी क्या नहीं करना है भाई साहब, कभी भी कोई गलत गलत काम नहीं करना है। नियत साफ रखो भाई साहब, मन साफ रखो। तो याद है ना क्या करना है, very good. A call for the prevention and elimination of violence against women and girl. चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आठवां सवाल देख लें, आईपीएल के इतिहास में सबसे कम उम्र के खिलाड़ी, ये भाई साहब ये नया आ गया है, वो सबसे महंगे खिलाड़ी थे, ये सबसे छोटे खिलाड़ी, सबसे छोटे तेरह साल की उम्र में बिहार के वैभव सूर्यवंशी को इस बार राजस्थान रॉयल्स ने खरीद लिया है भाई साहब। ये रहे वैभव सूर्यवंशी, है ना। अब तक के इतिहास में आईपीएल के में सबसे छोटे प्लेयर हो सकते हैं, हो सकता है एक आधा मैच खेल रही है तो बन जाएंगे, हालांकि राजस्थान रॉयल्स ने इनको खरीद लिया है। आज का नौवां सवाल देखते हैं भैया, हाल ही में कहां इंडिया ग्लोबल फोरम का उद्घाटन किया गया है, है ना? <coughs> तो इसका सही जवाब है दुबई। <clears throat> ठीक है, दुबई में क्या हुआ है कि अभी एक मीटिंग हो रही थी जिसके इस ये थीम है उसकी आ लिमिटलेस फ्यूचर। भैया ऐसा फ्यूचर चाहिए जिसकी, जिसकी कोई लिमिट ही ना हो, आ लिमिटलेस फ्यूचर। और इस थीम के साथ इंडिया ग्लोबल फोरम का उद्घाटन कहाँ सेलिब्रेट किया जा रहा है या उद्घाटन कहाँ किया गया था? दुबई में किया गया था। ठीक है, आज का अंतिम सवाल देखिएगा, भारत तंजानिया संयुक्त रक्षा बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? ये एक जॉइंट डिफेंस मीटिंग थी जिसका आयोजन गोवा में किया गया था भैया। ठीक है, और ये रहा हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान का राष्ट्रीय ध्वज और ये है तंजानिया का ध्वज। अब तंजानिया से दो क्वेश्चन जो मैं आपको बताऊंगा वो ध्यान से देखिएगा। देखो, एक तो है तंजानिया की राजधानी क्या है? तंजानिया की राजधानी है डोडोमा, डोडोमा। और शिलिंग जो है वहां की क्या हो जाएगी? करेंसी हो जाएगी। तंजानिया की करेंसी शिलिंग है और राजधानी क्या है? डोडोमा। तो ये थे आज के बहुत महत्वपूर्ण 10 सवाल। आशा है, मुझे उम्मीद भी है कि आपको बहुत पसंद आया होगा। Thank you, thank you very much for the discussion. Have a nice day, good bye, take care, जय हिंद, जय भारत।